ऐसा दिव्य स्थान है ये जहाँ पर भगवान भोलेनाथ और माँ पार्वती एक दूसरे को निहार। तो मदन महल की सीढ़ियों के बगल में आने वाले इस पड़ाव के दर्शन हमें जरूर करने चाहिए। यहाँ पर अब चंद कदमों पे ही एक मंदिर आता है जो विशाल शिलाखंडों के द्वारा निर्मित मंदिर है। तो जिस तरफ महादेव शिव का मुख है, ठीक उसी के सम्मुख माता पार्वती का मंदिर है। तो वहाँ पर माँ देवी का एक काफ़ी प्राचीनतम और काफ़ी दिव्य स्थान भी है। नमस्कार, मैं हूं अनुपम अनूप, आप देख रहे हैं the khabardar news. जब हम जबलपुर में मदन महल की ओर जाते हैं तो मदन महल की सीढ़ियों की तरफ जाने पर जो पहला पड़ाव पड़ता है तो ये एक मंदिर पड़ता है जो भगवान भोलेनाथ और पार्वती जी का मंदिर है। आइए उस मंदिर की तरफ हम जाएंगे। जब मंदिर की ओर प्रवेश करते हैं तो एक ध्येय वाक्य लिखा हुआ है, भाग्य पर निर्भर मत हो, कर्म करो, अर्थात कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन। और उसके साथ ही साथ यहाँ पर अन्य कई भी ध्येय वाक्य लिखे हुए हैं, कृपया मंदिर के अंदर किसी प्रकार की गंदगी ना करें, एक सजेशन दिया गया है। और यहाँ पर अब चंद कदमों पे ही एक मंदिर आता है जो विशाल शिलाखंडों के द्वारा निर्मित मंदिर है। हालांकि नीचे निर्माण कार्य की तरफ काफ़ी ध्यान दिया गया है और <coughs> काफ़ी दिव्य स्थान ये देखने पर प्रतीत होता है। यहाँ पर बड़ा सा घंटा है और जब घंटा ध्वनि होती है तो ऐसा लगता है कि ये आध्यात्मिक जो स्थान है, जो इसकी आध्यात्मिकता है वो प्रतिबिंबित होने लगती है और यहाँ एक बेहद ही शांतिपूर्ण माहौल, बेहद ही शांत और आध्यात्मिक वातावरण का दर्शन होता है। ये महादेव का मंदिर है और यहाँ पर कुछ बोर्ड लगे हुए हैं जिन बोर्ड पर कई सारी जानकारियाँ अर्जित हैं। अब हम इस मंदिर के जस्ट जब सामने की ओर देखते हैं तो जिस तरफ महादेव शिव का मुख है, ठीक उसी के सम्मुख माता पार्वती का मंदिर है। एक तरीके से हम कह सकते हैं कि एक ऐसा दिव्य स्थान है ये जहाँ पर भगवान भोलेनाथ और जहाँ पर माँ पार्वती एक दूसरे को निहार रहे हैं, एक दूसरे के बिल्कुल सम्मुख आमने सामने स्थित हैं। और ये जो जगह है बेहद ही शानदार, बेहद ही सौंदर्यवान और प्रकृति के सुरम्य वातावरण में बहुत ही मनमोहक स्थल में स्थित है। यहाँ का जो वातावरण है वो आध्यात्मिकता को और अधिक बढ़ा देता है। अत्यधिक शांति का अनुभव आप इस जगह पर कर पाते हैं। आप मेरे पीछे से इसी मंदिर से पूरा का पूरा जबलपुर शहर बहुत ही शांत और एक अलग तरीके से देख सकते हैं। कहते हैं कि जब कोई मंदिर होता है या जब कोई स्थान होता है तो उसको सजाने के लिए विभिन्न प्रकार के योजनाओं के तहत फूल लगाए जाते हैं, पौधे लगाए जाते हैं और कई सारी चीज़ें की जाती हैं। लेकिन ये एक ऐसा दिव्य स्थान है जिसको सजाने का कार्य प्रकृति ने स्वयं किया है। यहाँ पर जो भी फूल पौधे लगे हुए हैं ये प्रकृति ने लगाए हैं और इस प्रकृति के सुरम्य वातावरण में महादेव स्वयं निवास करते हैं। ये पंचसिद्ध मंदिर है। <coughs> अगर हम मदन महल की ओर बढ़ते हैं तो मदन महल की सीढ़ियों के बगल में आने वाले इस पड़ाव के दर्शन हमें ज़रूर करने चाहिए और भगवान भोलेनाथ महादेव के पावन दर्शन करके उनका कृपा पात्र बनने का एक महत्वपूर्ण अवसर, एक महत्वपूर्ण स्थान कहा जा सकता है। साथ ही साथ इस दिव्य स्थान पर जब आप आते हैं तो पूरे के पूरे जबलपुर शहर को अत्यंत ही दिव्य रूप में, अत्यंत ही सौंदर्यवान सुंदर रूप में आप देख पाते हैं। साथ ही साथ इसी मंदिर से आप मेरे बगल में जिस तरफ मैं अपना हाथ से इशारा कर रहा हूँ उधर साइड देखते हैं तो वहाँ पर माँ देवी का एक काफ़ी प्राचीनतम और काफ़ी दिव्य स्थान भी है। एक तरीके से कह सकते हैं भगवान भोलेनाथ, माँ पार्वती और माँ दुर्गा शारदा भी इसी जगह पर स्थित हैं। ये जो पहाड़ है आध्यात्मिकता से भरपूर, शांति से भरपूर और मन को बेहद ही सुकून और ईश्वर के पास उनकी तपस्या, उनकी साधना के लिए बेहद ही सुरम्य और बेहद ही सुखद स्थान कहा जा सकता है। हम अन्य स्थानों की भी चर्चा करेंगे और इस पड़ाव में पड़ने वाले अन्य जगहों से आपको रूबरू कराएंगे। तब तक के लिए बने रहिए हमारे इस सफ़र के साथ, तब तक के लिए बने रहिए the khabardar news के साथ। नमस्कार, धन्यवाद।